Hello Everyone, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग इंडस्ट्रियल मशीन टूल इक्विपमेंट्स में मैं आपका थर्ड पार्ट लेके आई हूँ, जिसमें मैं mcq questions आप लोगों को स्टडी कराऊंगी। हम इसमें डिस्कस करेंगे और डिटेल में हम लोग जानेंगे, जिसमें मैं आपको careandmaintenancemcq of sewing machine से रिलेटेड क्वेश्चंस हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। यानी कि हमें अपनी मशीन को किस तरीके से केयर और मेंटेन करना चाहिए, oiling किस तरीके से करनी चाहिए, उससे रिलेटेड जो टॉपिक था उससे रिलेटेड मैंने इसमें क्वेश्चंस, अ, लिए हैं। तो 10 क्वेश्चंस हैं जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, A sewing machine like any piece of equipment needs some and dash. तो ऑप्शंस हैं oiling and lubricating, care and cleaning, lubricating and caring, oiling and cleaning. यानी कि जब हम मशीन, हमारी जो मशीन होती है, जैसे कोई भी पीस है, इक्विपमेंट है मशीन का, तो उसको क्या ज़रूरत होती है? oiling और लुब्रिकेटिंग की, यानी कि, अ, जो लुब्रिकेटिंग ऑयल है और ऑयल है उसकी ज़रूरत होती है, साफ़ सफाई की ज़रूरत होती है, लुब्रिकेटिंग और केयरिंग की ज़रूरत होती है, सिर्फ केयर करना और लुब्रिकेटिंग करना, oiling एंड क्लीनिंग की ज़रूरत होती है। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है केयर एंड क्लीनिंग। जो हमारी मशीन होती है, जो हमारे मशीन के इक्विपमेंट्स होते हैं, सबको हमारे केयर और क्लीनिंग की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन आता है हमारा, keep it dusted and lubricated at least a week और more often if the machine is in constant use. यानी कि, अ, मशीन को, अ, डस्ट और लुब्रिकेटेड करना, यानी कि उसमें से डस्ट हटाना और उसको oiling करना at least dash a week और more often if the machine is in constant use. जब आपकी मशीन आपको कांस्टेंट यूज़ करते हैं, यानी कि नॉर्मल यूज़ करते हैं, तो आपको वीक में कितनी बार अपनी मशीन को क्लीन करना चाहिए, उसको मेंटेन करना चाहिए, उसमें oiling करनी चाहिए। तो ऑप्शंस हैं once, twice, thrice, every day. यानी कि, अ, वीक में व-, एक बार करना चाहिए, दो बार, तीन बार, या हर ब-, हर रोज़ हमें अपनी मशीन को क्लीन करना चाहिए। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है वंस। तो वीक में वंस टाइम हमें अपनी मशीन को क्लीन करना चाहिए और oiling इसकी करनी चाहिए। देन थर्ड क्वेश्चन आता है हमारा, it is putting something new in the place of an old और डैमेज्ड पार्ट। जो आपकी मशीन है, तो इसमें पूछा है कि, अ, अगर आप कोई भी आपकी मशीन का जो पार्ट है वो ख़राब हो जाता है या पुराना हो जाता है और आपको कुछ नया उसमें डालना है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? ऑप्शंस हैं एडजस्ट, एंटेंगल, रिप्लेस और पकड़। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है हमें रिप्लेस करना चाहिए, यानी कि रीन्यू लगाना चाहिए, यानी कि उस प्रोडक्ट को, उस इक्विपमेंट को हटा के दूसरा इक्विपमेंट, नया इक्विपमेंट हमें लगा लेना चाहिए अपनी मशीन में।
Then fourth question आता है हमारा, it is wrinkling of fabric caused by very tight stitch. तो आपके कपड़ा जो होता है वो रिंकल होने लगता है, यानी कि एक तरफ गैदरिंग सी आनी स्टार्ट हो जाती है, स्टिचेस जो हैं बहुत टाइट आने लगती हैं, तो वो किस वजह से होती है, उस प्रोसेस उसको क्या बोलते हैं? तो ऑप्शंस हैं एडजस्ट, एंटेंगल, रिप्लेस और पकड़। तो हमारा इसका एग्जैक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है पकड़। जो हमारा फैब्रिक में गैदरिंग आनी स्टार्ट हो जाती है, धागा बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है, तो उसको हम पकरिंग बोलते हैं, वो पकरिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। Then fifth question आता है हमारा, prepare the needed tools and supplies in cleaning and sewing machine. Cleaning tools and materials includes. तो जब हमारी जो मशीन होती है उसके जो टूल्स होते हैं, उसके जो सप्लाईज होते हैं, उनकी क्लीनिंग और oiling जब हम करते हैं, cleaning tools and materials include, तो उसमें हमारे जो टूल्स होते हैं वो क्या इंक्लूड करते हैं। जब भी हम अपनी मशीन को क्लीन करने बैठते हैं, sewing machine को, तो हमारे क्या-क्या मटेरियल्स की आवश्यकता होती है, हमने क्या-क्या लेना चाहिए। आप प्लेलिस्ट में जाके इसको डिटेल में जान सकते हैं, IMTE के नाम से प्लेलिस्ट है, आप उसमें जाके चेक कर सकते हैं। तो इसके ऑप्शंस हैं oil, brush, screwdrivers, pen and notebook, cotton buds. Next option है broom, cloth, pen and notebook, cloth, oil, cotton buds, screwdrivers, cloth, oil. तो ये कुछ ऑप्शंस हैं जिसमें हमारे टूल्स के बारे में लिखा हुआ है। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है ए। जब भी हम अपनी मशीन को क्लीन करने बैठे हैं तो हमारे पास क्या-क्या टूल्स होने चाहिए। ऑयल, यानी कि जिससे हमें अपनी मशीन में तेल डालना है वो तेल होना चाहिए, वो कॉर्न होनी चाहिए। ब्रश, जिसकी मदद से हम अपनी मशीन के जो डस्ट हैं, जो रो फैब्रिक्स, जो रो फैब्रिक्स हैं, रो फाइबर्स हैं, उनको निकालने के लिए। स्क्रू ड्राइवर यानी कि जो पेच होते हैं उनको ढीला करने के लिए। Pen and notebook, cotton buds. Cotton bud इसलिए जा ताकि जो कुछ जगह ऐसी होती है जिन जगह पर ब्रशेस नहीं जा पाते, तो ईयरबड की मदद से हम उसको क्लीन कर सकते हैं। इसको किस तरीके से क्लीन करना चाहिए वो भी आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि हमें अपनी मशीन को किस तरीके से क्लीन करना चाहिए, मैंने प्रैक्टिकली उसमें दिखाया हुआ है। Then next sixth question आता है, face plate is consist of. जो फेस प्लेट है वो क्या कंसिस्ट करती है? ऑप्शंस हैं rotary oscillating hook, disc spring and dial, pressure bar, needle bar, thread up, thread take up lever lifter, pressure bar, needle bar, disc spring and dial. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो हमारे फेस प्लेट को कंसिस्ट होता है, जो फेस प्लेट के लिए, फेस प्लेट के पास होता है? तो इसका एग्जैक्ट आंसर है सी, यानी कि pressure bar, needle bar, thread take up lever और लिफ्टर, ये हमारे जो फेस प्लेट है उसके पास रहते हैं। Then seventh question आता है हमारा, upper tension is consist of. जो आपका अपर टेंशन होता है वो उसके पास क्या होता है, वो क्या कंसिस्ट करता है? ऑप्शंस हैं rotary oscillating hook, disc spring and dial, pressure bar, needle bar, thread take up lever, lifter, pressure bar, needle bar, disc spring and dial. तो इसका एग्जैक्ट आंसर है बी, यानी कि डिस्क स्प्रिंग एंड डायल। जो हमारा अपर टेंशन होता है, जो अपर टेंशन होता है उस, उसको नट भी बोलते हैं, tension nut, tension screw भी बोलते हैं। उसके बाद जो टेंशन नट होता है उसके पीछे हमारा टेंशन स्प्रिंग लगा होता है, उसके बाद हमारा टेंशन डिस्क लगा होता है। तो कौन कंट्रोल, तो इसके जो आपका अपर टेंशन होता है उसके पास क्या होता है, tension disc spring and dial. Disc spring होती है और डायल होता है। Then eighth question आता है हमारा, What should you do to your machine before using the lint brush to clean out thread fibers? आप अपनी मशीन में क्या करते हैं, पहले आप क्या करते हैं जब आप मशीन को क्लीन करने बैठे हैं, जब उसमें जो लिंट है उसको क्लीन करते हैं ब्रश की मदद से, तो सबसे पहले मशीन को आप क्या करते हैं? ऑप्शंस है unplug it, turn it off, let it cool down, remove the needle. यानी कि आप मशीन को अनप्लग करते हैं, यानी कि उसका प्लग निकाल लेते हैं, टर्न it off, machine को बंद कर देते हैं, लेट it cool down यानी कि आप उसको ठंडा होने रख देते हैं, रिमूव the needle यानी कि उसकी जो निडल होती है उसको निकाल देते हैं। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है रिमूव the needle. मैंने समझाया भी था अपनी थ्योरी में, जो मेरी इसकी वीडियो है। आ, हमें हमें सबसे पहले क्लीनिंग करने से पहले मशीन को निडल प्रेशर फुट निकाल देना चाहिए, राइट। Then ninth question आता है हमारा, how many holes are there in sewing machine for oiling. Oiling के लिए हमारी मशीन में कितने होल्स होते हैं? तो वो एट ऑप्शंस हैं eighteen, thirty six, twenty four, twenty seven. इसका एग्जैक्ट आंसर है ट्वेंटी सेवन। हमारी मशीन में ट्वेंटी सेवन होल्स होते हैं जिसमें हम oiling करते हैं, यानी कि ऑयल डालते हैं। Then last question आता है हमारा, what were the earlier sewing machine needle made of. तो हमारी जो sewing machine है वो कितनी अर्लियर है between twenty five thousand to thirty thousand years ago. जो हमारे uh, पहले का टाइम था, यानी कि ट्वेंटी फाइव से लेके थर्टी थाउजेंड का जो ईयर था, उसमें हम उस बीच में हमारी निडल्स जो है, मशीन की जो निडल है वो कौन सी किस मटेरियल से बनी होती थी, किस चीज़ की मटी बनी होती थी, किस टाइप की निडल का उपयोग किया जाता था। तो ऑप्शंस है टर्टल शेल, यानी कि जो कछुआ होता है उसका ऊपर की जो बैक होती है उसकी मदद से, एनिमल बोन यानी कि जो भी एनिमल है उसकी हड्डियों से, डॉग टीथ यानी कि कुत्ते के दांत जो होते हैं, ट्री ब्रांच यानी कि पेड़ों की टहनियों की मदद से। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है हमारा एनिमल बोन, यानी कि जो जानवर होते हैं उनके हड्डियों की मदद से निडल का बन, निडल बनाई जाती थी। पहले के टाइम पे जो भी एसेसरीज़ होती थी या कोई भी इक्विपमेंट चाहिए होता था, यानी कि जो भी अपनी बॉडी के लिए एज अ डेकोरेटिव पर्पस इस्तेमाल किया जाता था, वो हमेशा एनिमल बोन की मदद से ही बनाया जाता था। जैसे नेकलेस है, हेड वियर है और नेल्स से रिलेटेड फिंगर में ब्रेसलेट है, एंकलेट है, तो सब चीज़ ज़्यादातर या तो जो पत्ते होते थे, फ्लावर्स होते थे, उनकी मदद से बनाया जाता था या फिर एनिमल बोन्स की मदद से बनाया जाता था। तो ये टेन क्वेश्चंस आपके यहीं ख़त्म होते हैं।
सो I hope कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है, लेकिन फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप वहाँ पर जाके मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जिसमें जाके आप देखेंगे कि वहाँ पर मेरी इंस्टा आईडी का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है।
अदरवाइज़।
अदरवाइज़ मैं वीडियो में भी साथ के साथ शेयर करती हूँ अपनी आईडी का नेम, जिस ना ए नाम नेम से मेरी आईडी होती है। आप वहाँ से भी नेम लेके आप एंटर करेंगे तब भी मेरी आईडी खुल जाएगी। अदरवाइज़ नीचे लिंक तो होता ही है, उस पर एकदम क्लिक करेंगे तो आईडी मेरी खुल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर मुझसे कोई भी क्वेश्चन या किसी भी तरह की आपको क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड या उस कंटेंट से रिलेटेड, आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगे और समझ में आए, और जो भी क्वेरी हो वो आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। सो thank you. आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Bye bye.